हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel S D creations पर। यह हमारे TypeScript रिलेटेड 17 ट्यूटोरियल है और आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ऑप्शनल पैरामीटर्स क्या होता है एंड इंटरसेक्शन टाइप कैसे काम करता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ या फिर कोई फंक्शन पैरामीटर को ऐसा करना चाहते हैं कि मे बी वो प्रेजेंट हो सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है, तब हम लोग उसको ऑप्शनल पैरामीटर या फिर ऑप्शनल प्रॉपर्टीज़ के थ्रू ट्रीट करते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, जैसे देखिए यहाँ पे हम लोग कल वाला एग्जांपल जो है उसी को देख रहे हैं, जहाँ पे हमारे पास एक इंटरफेस है कॉन्टैक्ट का, जिसके अंदर दो पैरामीटर है कि एक तो है हमारा प्रॉपर्टी ईमेल, दूसरा प्रॉपर्टी है phone number. Now let's say कि ये जो फ़ोन नंबर है, ये फ़ोन नंबर ऐसा हो सकता है कि भाई कभी वो प्रेजेंट होगा या फिर नहीं भी होगा तो वो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अभी नॉर्मल का क्या मतलब है, नॉर्मल का मतलब भाई वो कंपलसरी है। तो जैसे यहाँ पे मैं आ, इसी को, ये जो यूज़र है वो उसी को इम्प्लीमेंट कर रहा है इंडिविजुअल को, तो और इंडिविजुअल क्या कर रहा है, कॉन्टैक्ट को एक्सटेंड कर रहा है। सो इन शॉर्ट इंडिविजुअल के अंदर भी ये दो पैरामीटर अभी कंपलसरी पैरामीटर है, करेक्ट। तो अभी मैं यहाँ से आ, अगर मैं <clears throat> सेम तरीके से यहाँ से अगर मैं इसको हटा देता हूँ, जो हमारा फ़ोन नंबर है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ जाएगा कि भाई ये जो पैरामीटर है ये पैरामीटर है ही नहीं। साथ ही साथ अगर मैं यहाँ से भी इसको हटा दूँ तो भी यहाँ पे एरर आ जाएगा कि भाई ये जो यूज़र क्लास है इसने सही तरीके से जो हमारा इंडिविजुअल इंटरफेस है उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। क्यों? क्योंकि भाई यूज़र इंडिविजुअल इंटरफेस को फ़ोन नंबर एक रिक्वायर्ड फील्ड है या फिर एक रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी है जो हम लोग उसको नहीं दे रहे हैं। तो इसको ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं, इसको ठीक करने के लिए हम लोग यहाँ पे ऐसा कर सकते हैं कि ये जो प्रॉपर्टी है इसके पहले क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं। तो क्वेश्चन मार्क लगा देने से ये बेसिकली बन जाएगा एक ऑप्शनल। तो अभी ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अभी देखिए अभी यहाँ पे अभी तो एरर आ रहा है, इसको अभी फ़िलहाल के लिए इग्नोर करते हैं। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, तो पहले जैसे यहाँ पे इसको हटा देने पे इशू आ रहा था, अभी देखिए कोई इशू नहीं है, अभी कोई इशू नहीं, अभी ये कोई मुझे कंप्लेन नहीं कर रहा क्योंकि ये जो है ये एक अभी ऑप्शनल पैरामीटर है, तो ये मौजूद हो भी सकता है या फिर वो नहीं भी मौजूद हो सकता है, ठीक है। तो ये है हमारा ऑप्शनल पैरामीटर जो इंटरफेस में काम कर रहा है। यही से, सेम चीज़ अगर मैं क्लास में भी चाहूँ उसको भी कम ये करा सकता हूँ। तो से फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि ये रहे, ठीक है, पर मैं ऐसा चाहता हूँ कि ये रहे क्योंकि ये कभी तो आ सकता है, अगर मैं यहाँ से डायरेक्टली इसको हटा दिया तो ये कभी भी नहीं आएगा, दैट इज़ कंफर्म. और ऑप्शनल का क्या मतलब है कि कभी आ भी सकता है, कभी कभी प्रेजेंट हो भी सकता है, कभी प्रेजेंट नहीं भी हो सकता है। तो जब प्रेजेंट होगा तब कैसे काम करेगा, तो अगर मैं यहाँ से हटा दिया तो, तो वो कभी कभी भी प्रेजेंट नहीं होगा। सो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग जो ये जो कंस्ट्रक्टर है इसके अंदर भी इसको ऑप्शनल बना देंगे सेम तरीके से क्वेश्चन मार्क लगा के।
तो अभी ये अगर हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो भी ठीक। अभी देखिए, अभी जैसे ही मैंने यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क लगा दिया तो यहाँ से जो हमारा एरर था वो चला गया। तो अभी अगर मैं इसको सेव करूँ और हमारे ब्राउज़र में मैं देखूँ तो जाहिर सी बात है फ़ोन नंबर जो है अनडिफाइंड में आ गया, क्योंकि फ़ोन नंबर कभी प्रेजेंट हो सकता है कभी प्रेजेंट नहीं हो सकता है। तो मैं यहाँ पे एक ऐसा phone number, dummy phone number कुछ भी लिख देता हूँ, तो जब वो प्रेजेंट होगा तब उसके अंदर वो वैल्यू जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो ये ऑप्शनल, अभी जब ऑप्शनल यूज़ होगा तब हमें, तब TypeScript सपोर्ट जो है उसमें भी वो अच्छे से करता है। जैसे से फॉर एग्जांपल मेरे पास, मैं ये जो ऑप्शनल फील्ड है मैं ईमेल को भी ऑप्शनल फील्ड बना रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे भी मैं ईमेल जो है उसको भी ऑप्शनल फील्ड बना रहा हूँ। तो ऐसा हो सकता है कि भाई मेरे पास ईमेल और फ़ोन नंबर आए और ईमेल और फ़ोन नंबर ना भी आए, कोई दिक्कत नहीं है। पर मेरे पास एक ऐसा ये जो गेट इन्फॉर्मेशन वाला मेथड है, मैं ऐसा चाहता हूँ कि भाई इसमें से सिर्फ जो ईमेल है वो ईमेल आउटपुट में जाए। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ दिस डॉट ईमेल, तो मैंने ईमेल को यहाँ से सिर्फ आउटपुट में डाल दिया। अभी देखिए, अब यहाँ पे मैं ऐसा चाहता हूँ कि भाई ईमेल जो है यूज़र किसी भी केस में वो एंटर करे, मैं हमेशा लोअर केस में दिखाऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं ऐसे लिखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैंने कैपिटल में लिखा, तो अभी जो है वो एज इट इज़ दिखाएगा, मतलब जो भी है जैसा भी है वैसा का वैसा दिखाएगा। पर अगर मैं अभी यहाँ पे आप बोलेंगे कि भाई आप इसके ऊपर वो लगा दो कि टू लोअर केस, तो मैं इसमें टू लोकल लोअर केस जो है उसको मैं कॉल कर देता हूँ। तो देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बैठ गया है। ठीक है, ये बेसिकली आईडीई का सपोर्ट है, तो इसमें ऑटोमेटिकली ये क्वेश्चन मार्क बैठ गया जिसकी वजह से ये लोअर केस में आ जा रहा है। पर अगर मैं इंटेंशनली, मतलब हो सकता है कि आप, मतलब मेरे में कोई एक एक्सटेंशन एक्टिवेटेड है जिसकी वजह से इतना अच्छा सपोर्ट दे रहा है, जो बेसिकली TypeScript स्निपेट या फिर इंटेलिसेंस है, ऐसा कोई एक्सटेंशन होगा, मैं अभी एग्जैक्टली नाम याद नहीं कर पा रहा, मैं बाद में देख के डिस्क्रिप्शन में उसका नाम दे दूंगा। तो इसको मैं अगर यहाँ से हटा देता हूँ तो देखिए यहाँ पे एक एरर आ रहा है कि ऑब्जेक्ट इज़ पॉसिबली अनडिफाइंड, मतलब ऐसा हो सकता है कि ईमेल जो है वो कभी प्रेजेंट ना भी हो, क्योंकि मैंने इसको ऑप्शनल फील्ड बनाया है। तो अगर ये प्रेजेंट नहीं हुआ तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा, और अनडिफाइंड में कोई भी ऐसा लोअर केस अपर केस ऐसा कोई मेथड जो है वो काम नहीं करेगा, तो हमारा कोड जो है वो रन टाइम में जाके इशू क्रिएट करेगा, राइट। तो अभी तो यहाँ पे है, इसके वजह से अगर मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ तो ऐसा हो सकता है कि हमारा कोड जो आप देखिए यहाँ पे कुछ एरर नहीं है, पर अगर मैं इसको देखूँ तो यहाँ पे देखिए एक एरर है आ, ये टू लोकल लोअर केस, ठीक है, can not read properties of undefined. तो ये हमारे रन टाइम में जाके एरर क्रिएट करेगा। तो यहाँ पे TypeScript ये बता रहा है कि भाई जो जिसके ऊपर तुम इसको कॉल कर रहे हो वो ऐसा हो सकता है कि वो कभी अनडिफाइंड हो, तो हमें उसके लिए प्रॉपरली चेक करके रखना होगा कि किस तरीके से, मतलब अगर हम लोग इसको एक इफ़ चेक के अंदर डाल देते हैं, से फॉर एग्जांपल कि if this dot email this dot email, और अगर मैं इसको, इस कोड को अभी देखिए यहाँ पे एरर दे रहा है, अभी मैं इसको अगर इफ़ ब्लॉक के अंदर घुसा देता हूँ तो TypeScript ऑटोमेटिकली ये समझ जाएगा कि भाई यहाँ पे एक इफ़ चेक चल रहा है, इसका मतलब जब ये लाइन, लाइन नंबर 18 स्पेसिफिकली ये लाइन कंटिन्यू होगा तो उस, उस दौरान ये जो चीज़ है, ये जो दिस डॉट ईमेल है वो हमेशा प्रेजेंट होगा ही होगा, दैट इज़ कंपलसरी. तो क्योंकि TypeScript अच्छे से ये जो ईमेल है इसको अच्छे से इंटरप्रेट कर सकता है, तो ये सपोर्ट हमें मिल जाता है TypeScript के अंदर अगर हम लोग ऑप्शनल पैरामीटर पे काम कर रहे हैं, तो ये भी सपोर्ट देता है TypeScript. तो ये है बेसिकली हमारा ऑप्शनल पैरामीटर। तो किसी भी पैरामीटर को अगर आपको ऑप्शनल पैरामीटर बनाना है, सिंपली उसके पहले एक क्वेश्चन मार्क लगा देना है, तो वो बन जाएगा ऑप्शनल। ये इंटरफेस, कोई भी फंक्शन, कोई भी क्लास प्रॉपर्टी, कोई भी मेथड, सारे चीज़ों पे ये अवेलेबल है, ठीक है। ना बात करते हैं दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो है इंटरसेक्शन टाइप, ठीक है। इंटरसेक्शन टाइप कैसे तैयार होता है, इंटरसेक्शन टाइप होता क्या है, तो से फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे ये है कि interface contact and interface individual, यहाँ पे हम लोगों ने कैसे किए है कि जो हमारा आ, ये है कि इंडिविजुअल को एक्सटेंड कर दिया, पर सपोज मैं इंडिविजुअल को एक्सटेंड नहीं कर रहा, ठीक है, तो इसको मैं इंडिविजुअल को एक्सटेंड नहीं कर रहा, तो मैं यहाँ पे एक अलग सा टाइप बना सकता हूँ, अलग सा टाइप बना सकता हूँ। जैसे ये इसको मैंने क्या बनाया था, क्लास को मैंने यूज़र क्लास बनाया था, तो फिलहाल मैं यूज़र को क्लास ना बना के मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, इसको भी मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। अभी इन दोनों को मैं पहले टाइप में कन्वर्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा टाइप बन गया। अभी से फॉर एग्जांपल मैं एक ऐसा टाइप बनाना चाहता हूँ जो टाइप इन दोनों को एक ही साथ में, जो टाइप इन दोनों को बेसिकली एक ही साथ में कंसीडर करे कि इसके अंदर जो भी डेटा है ये दोनों और ये, ठीक है। तो अगर यही दोनों चीज़ें हमें चाहिए होगा तो इसके लिए मैं से फॉर एग्जांपल एक टाइप बनाता हूँ जो है हमारा वही यूज़र टाइप।
ठीक है, अब देखिए, अब हम लोग यूनियन टाइप के लिए क्या सीखे थे कि या तो इंडिविजुअल होगा या फिर पाइप साइन देके कॉन्टैक्ट होगा। ऐसे क्या तैयार होता है ये एक यूनियन टाइप, मतलब आइदर इंडिविजुअल और कॉन्टैक्ट। अगर मुझे इंटरसेक्शन टाइप बनाना है तो मुझे इसके जगह पे लिखना है एंड। तो इससे बेसिकली क्या होगा कि इन दोनों में जो भी चीज़ कॉमन है वो तो आएगा ही आएगा, साथ ही साथ जितने भी अनकॉमन है सब मिला के एक टाइप बन जाएगा। तो अभी यूज़र जो टाइप है उसके उसके अंदर ये तीन प्रॉपर्टी मैंडेटरी हो जाएगा। तो अभी अगर मैं कोई ऐसा ऑब्जेक्ट बनाता हूँ const user one is equal to some object, और मैं चाहता हूँ कि यूज़र वन जो है वो एक यूज़र टाइप का ऑब्जेक्ट होगा, तो यहाँ पे देखिए तीनों के तीनों प्रॉपर्टी अवेलेबल हो गए। तो अगर ऑब्जेक्ट के साथ हम लोग काम कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट के मतलब ऑब्जेक्ट टाइप के साथ अगर हम लोग काम कर रहे हैं, तो ये बेसिकली जितने भी दोनों प्रॉपर्टी दोनों ऑब्जेक्ट को मर्ज करके जितने भी प्रॉपर्टीज़ बनते हैं वो सारे प्रॉपर्टीज़ को ले लेगा। ठीक है, तो अभी मुझे अगर मुझे ये ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो मुझे प्रॉपर एक नाम डालना पड़ेगा, उसके साथ ऑब्वियसली ये दो ये सारी चीज़ें जो है ये मतलब ऑप्शनल फील्ड है, तो अगर मैं ना भी डालूँ तो भी चलेगा, पर फ़िलहाल मैं डाल देता हूँ। और तीसरी चीज़ है फ़ोन नंबर। ठीक है, तो ये बन जाता है हमारा इंटरसेक्शन टाइप। पर अगर हम लोग यूनियन टाइप्स के साथ काम कर रहे हैं, अगर हम लोग यूनियन टाइप्स के साथ काम कर रहे हैं तो बेसिकली जो कॉमन टाइप है उस कॉमन टाइप को ही उठाता है। से फॉर एग्जांपल मैं एक ऐसा टाइप बता एक ऐसा टाइप बना रहा हूँ कि टाइप कार वाला जो सिस्टम है उसी को ले लेता हूँ मैं, आ, या फिर यहाँ पे मैं ऐसा कर देता हूँ कि यूज़र जो है आइदर वो इन दोनों में से कोई एक टाइप होगा, और दूसरा एक और टाइप मैं बनाता हूँ न्यू यूज़र टाइप, जो बेसिकली आइदर एक इंडिविजुअल होगा या फिर होगा से फॉर एग्जांपल अनडिफाइंड या फिर एक ब्लैंक ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये दोनों टाइप है। अब अगर मैं इन दोनों को एक टाइप में असाइन करने का ट्राई करूँगा जिसमें मैं यूज़र एंड न्यू यूज़र इन दोनों को रखूँगा, तो अभी अगर मैं इस अनदर टाइप के ऊपर होवर करूँगा तो आपको दिखेगा कि वो जो है वो एक user and new user type है। ठीक है, तो इसमें बेसिकली क्या है कि ये इन दोनों में से जो भी एक टाइप है उसको कंसीडर करेगा। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, इसको मैं अनडिफाइन कर देता हूँ।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बेसिकली क्या है, यूज़र है न्यू यूज़र, तो यूज़र में कौन है, इंडिविजुअल, न्यू यूज़र में कौन है, इंडिविजुअल और कॉन्टैक्ट, और न्यू यूज़र में कौन है, इंडिविजुअल और अनडिफाइंड। तो अभी अगर मैं कोई ऐसा ऑब्जेक्ट बनाने का ट्राई करता हूँ, any object which is the type of another type, ठीक है, तो अभी देखिए, अभी अगर मैं इसको नल दूंगा तो ये एरर दे देगा, क्योंकि नल तो इन चारों में से नहीं है। इंटरसेक्शन का क्या मतलब होता है कि इन दोनों में से जो कॉमन है, जब हम लोग टाइप के साथ काम करते हैं, अगर वो ऑब्जेक्ट टाइप नहीं है ऐसे वाले, तो बेसिकली इसमें अभी अनदर टाइप में क्या होल्ड हो रहा है, बी स्पेसिफिक अगर मैं बोलूँ तो अनदर टाइप में होल्ड हो रहा है इंडिविजुअल। तो मैं जो ऑब्जेक्ट बनाऊंगा वो इंडिविजुअल टाइप का होना चाहिए, क्योंकि इन दोनों में ये कॉमन है। ठीक है, तो अगर मैं इसको एक खाली ऑब्जेक्ट बनाता हूँ तो भी ये एरर फेंकेगा, पर अगर मैं इसमें एक नेम प्रॉपर्टी डाल देता हूँ, ठीक है, तो देखिए ये एक वैलिड टाइप बन गया। अब बोलेंगे भाई कॉन्टैक्ट तो जो है वो तो आपका ऑप्शनल फील्ड है, मैं कॉन्टैक्ट का ऑप्शनल फील्ड को रिक्वायर्ड फील्ड कर देता हूँ, तो भी देखिए ये एक वैलिड टाइप है, तो भी TypeScript मुझे कोई भी कंप्लेन नहीं कर रहा। क्यों कंप्लेन नहीं कर रहा? क्योंकि जब हम लोग ऐसे यूनियन टाइप्स के साथ काम करते हैं तो जो इंटरसेक्शन टाइप है, इंटरसेक्शन मतलब जिस पॉइंट पे दोनों चीज़ों में कॉमन है, तो इसमें और इसमें कॉमन क्या है, इंडिविजुअल। इसका मतलब जो ये अनदर टाइप है वो बेसिकली इंडिविजुअल टाइप है, तो इसको ये दोनों चीज़ों का कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो कभी ऐसा सिचुएशन क्रिएट हो सकता है जहाँ पे आप कोड को शॉर्ट करने के लिए इस तरीके का चीज़ें यूज़ करें। वैसे हमेशा यूज़ नहीं होगा, पर हाँ गुड टू नो चीज़ें हैं कि अगर चाहे तो आप इसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बट अगर मैं ऑब्जेक्ट टाइप के साथ काम करूँ, जैसे इस वाले टाइप में मैं यूनियन टाइप को हटा के अगर मैं सिंपली ऑब्जेक्ट टाइप के साथ काम करूँ, तो देखिए ये क्या होता है, ये बेसिकली होता है कि दोनों में से दोनों में जितने भी प्रॉपर्टीज़ है वो सबके सब होना चाहिए। अभी देखिए ये मुझे एक्चुअली में एक एरर फेंक रहा है कि भाई ये जो चीज़ है ये असाइन नहीं हो सकता, ये असाइन नहीं हो सकता क्योंकि ये एंड में चला गया, मतलब एक इंटरसेक्शन अलग सा एक इंटरसेक्शन टाइप है, तो मुझे ये दोनों वैल्यू भी उसके अंदर डालना पड़ेगा। तो मैं अभी इसमें ईमेल डाल देता हूँ कोई भी एक वैल्यू से, और फ़ोन नंबर डाल देता हूँ कोई भी एक वैल्यू से। तो देखिए फिर से मेरा ये जो एरर है वो चला गया। ठीक है, तो ये होता है बेसिकली हमारे लिए इंटरसेक्शन टाइप्स, ठीक है, जिसको यूज़ करके हम लोग कोड को छोटा या फिर कभी अगर ऐसा सिचुएशन आए जहाँ पे आपको ऐसे दोनों में से जो कॉमन है वो टाइप वाला लेना है, इस टाइप का काम करना है, तब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये था आज के वीडियो में, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
If you guys like the video then hit the like button and share the video with your friends and colleagues. Remember all the download links for sample file and practice file is in video description so don't forget to check this out. Also if you are newer in this channel the subscribe our channel and press the bell icon to get future updates.